हेलो अब्रीवन वेलकम टॉ माई चैनल सो गाईज आज अब लोग आपर सौल करेंगे क्लास चेंद अर्यस अगवाल की बुक से गाईज निव एडिशन से चाप्टर फॉर क्वाड़िटी के क्योशन एक्सराइज नमबर 27-28 सो गाईज यहां पर आप सभी कोशन देख सकते ह जाएगी चैनल पर सो अगर आप चैनल पर नहीं है सब्सक्राइब कर लीजेगा क्योंकि अपडेटेड नॉटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे ओके आए कोशन नमबर 27 करते हैं सबसे पहले देखते हैं 2 रूट 3 कितना होगा रूट 3 कितना हो जाएगा 3 हो जाएगा that means आपका 6 हो जाएगा now 6 के ऐसे फैक्टर करने है जिनको add sum करने पर क्या आए 2 रूट 2 राइट तो अब आपको मालूम है 3 2 रूट 6 होता है अब इसमें से टर्म को ऐसे बनाना है कि add sum करने पर 2 रूट 2 राइग it means root में कौन से values आनी है 2 की आनी है ठीक है तो हम 2 को क्या लिख लेते हैं root 2 into root 2 लिख लेते हैं चलिए लेकिन आपको add sum करने पर क्या लाना है 2 root 2 लाना है ठीक है तो अब हमें हम देखते हैं यह आपका आप 2 into 3 को 3 root 2 into root 2 लेख सकते हैं सो इनके जब अगर हम फैक्टर बनाते हैं 2 root 2 कैसे आ सकता है गाईज अगर आप 3 root 2 minus root 2 करें तो 2 root 2 आ जाएका ना देखो अगर आप root 2 root 2 2 minus 3 नहीं आया कुछ भी that means 3 root 2 और एक root 2 आपका फैक्टर ऐसा हो गया अगर 3 root 2 में से आप 2 root 2 minus करेंगे तो 2 root 2 आपका possible है कि आ जाएगा तो यह हमने यहां से फैक्टर को उठा लिया तो इस तरीके से आप side में करके देखेंगे तो आईए आप question हो जाएगा बहुत ही easy 2 root 2 को हम क्या लिख देंगे 3 root 2 minus root 2 into x minus 2 root 3 equals to 0 अब यह बहुत ही easy हो गया root 3 x square minus 3 root 2 x minus minus plus root 2 x minus 2 root 3 equals to 0 ठीके नाव गाइस factor करेंगे ठीके तो आप देखें यहां से root 3 x square यहां पर root 2 3 को क्या लिख सकते हैं root 3 into root 3 लिख सकते हैं ठीके नाव यहां पर भी 2 को क्या लिख सकते हैं root 2 into root 2 लिख सकते हैं now guys root 3 and यहां से root 3 common ले लेंगे and यह आपका into में root 2 as it is रहेगा so root 3 यहां से यह और इसे cancel कर दीजिए जिससे कि common आ जाए एक x common आ जाएगा तो bracket में यहां से क्या रह जाएगा root 3 आपका बाहर आ गया तो x रह जाएगा minus root 3 into root 2 that means क्या हो जाएगा आपका root 3 into root 2 directly आप root 6 लिख सकते हैं so x minus root 6 रह गया plus यहां पर guys 2 को आपने लिखा root 3 आपका as it is था अब आपका root 2 यहां से common आ गया इसको cut and एक root 2 यहां से cut कर दीजिए तो root 2 आपने common ले लिया bracket में क्या रह जाएगा x minus root 2 into root 3 क्या हो जाएगा again root 6 हो जाएगा equals to 0 अब देख सकते हैं दोनों से x minus root 6 आपका common रह गया bracket में क्या रह गया root 3 x plus root 2 equals to 0 ठीके now individually इनको 0 के equal put करेंगे x minus root 6 equals to 0 so x equals to root 6 यहां से root 3 into x plus root 2 equals to 0 so root 3 x equals to minus root 2 so x equals to minus root 2 upon root 3 now guys this is your second factor this is your first and this is your second and these are the solution of this equation so guys इस तरीके से आप question को solve कर सकते हैं and easily अपना यह rough work है आपका इसको आपको side में करना है यह है आपका question का solution so इस तरीके से question number 27 completely solve हो जाता है now question number 28 solve करेंगे so x square minus 3 root 5 x plus 10 equals to 0 now guys कैसे solve करेंगे यहां पर 10 है यहां पर coefficient value 1 है it means 10 1 is 10 equals to 10 means 10 के ऐसे factor करने है कि आपका क्या आए value 3 root 5 आए 10 कैसे factor कीजिए इनको add your subtract करने पर 3 root 5 आए अब guys 10 के अगर हम factor करते हैं तो क्या होता है 5 into 2 होता है अब कैसे बनाएंगे term को बहुत easy है थोड़ा सा concept समझे यहां पर root value values क्या है 5 है it means 5 को आप कैसे लिख लीजे root 5 into root 5 and 2 को as it is रखिए ठीक है concept समझना है कि कैसे factor वाली values calculate करनी है root में 5 है तो हमने 5 को root 5 root 5 कर दिया 2 को नहीं किया क्योंकि 2 root में नहीं है ठीक है तो अब हमें 3 root 5 लाना है now अगर आप देखते हैं यहां से 2 root 5 एक factor बना लीजे और एक root 5 तो 2 root 5 plus root 5 करते हैं तो कितना आजाएगा c root 5 यही तो आपको लाना है so इस तरीकी से सबसे पहले root वाली values को देखिए कि कौनसी value आपकी root में है उसको ले लीजे and then आप easily बना सकते हैं अपना factor so आईए solve करते हैं x square minus 2 root 5 plus root 5 into x plus 10 equals to 0 ठीके now solve करेंगे x square minus 2 root 5 x minus root 5 x plus 10 equals to 0 now guys यहां से क्या values common आएगी आपकी x common आजाएगा इसके अलावा कुछ और नहीं कुछ common नहीं आ सकता क्योंकि यहांपे सिर्फ x है so x minus 2 root 5 रह जाएगा now minus अब guys आप देखेंगे 5 को क्या लिख सकते हैं 5 into 2 5 to the 10 होता है and आप 5 को भी root 5 into root 5 लिख सकते हैं क्यों क्योंकि यहां पर root 5 है इसलिए हमने 5 को root 5 root 5 में convert किया ना के 2 को 2 को नहीं क्या कोई चुदूत ही रही है so यहां से root 5 आपका common आ जाएगा यहां पर क्या रह जाएगा x minus बाहर common लिया तो यहां पर क्या हो जाएगा प्लस माइनस बाइनस हो जाएगा आगे क्या रह जाता है आपका 2 root 5 रह जाएगा यह आप कैंसल कर दीजी एक आपने बाहर common ले लिया equals to 0 ठीके आप दोनों से आपका x minus 2 root 5 common आ गया तो bracket में क्या रह गया x minus root 5 equals to 0 अब guys x minus 2 root 5 को हम लोग 0 के equal put करेंगे तो x equals to 2 root 5 आ जाएगा x minus root 5 को 0 के equal put करेंगे तो guys यहां से x equals to root 5 आ जाएगा these are the two factors of this equation these are the solution of the equation these are the roots of the equation and these are the zeros of the polynomial of the equation 4 में से कोई सब्सक्राइब को पूछा जा सकता है आप इस सब्सक्राइब करेंगे जैसे कि आपने linear equation in two variables polynomials सभी में question को solve किया है okay so easy question समझ आया video like नहीं की है जल्दी से कीजिए comment कीजिए यह समझ आ गया and अपने सभी friends को share कीजिए and daily guys community channel पर जो को questions है time 1 के MCQs question है case based question है सभी आपको channel पर available कराए जाएंगे so channel पर नहीं है जल्दी से channel को subscribe करके सभी friends को share कर दीजिए अब सब problem solve हो जाएगी so मिलेंगी नेक्स वीडियो में bye bye take care